बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम and welcome to my cooking channel. तो आज आपके लिए मैं लेकर आई हूँ बहुत ही मज़ेदार रेसिपी। तो आज हम बना रहे हैं kulfa ice cream, जो कि बहुत ही मज़ेदार बनती है और घर में तो बहुत ही मज़ेदार बनती है, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं अपनी रेसिपी को, जिसके लिए चाहिए हमें सबसे पहले दूध, और दूध हमने लिया है वन एंड हाफ़ लीटर, जिसे हम हाई फ्लेम पर बॉईल कर रहे हैं। इसमें तकरीबन बॉयल आ चुका है। अब हम इसमें डालेंगे, ये हैं तीन अदद पापे, ये डालेंगे। तो आप सोच रहे होंगे कि ये पापे ये पापे हम क्यों डाल रहे हैं। इसकी जगह हम ब्रेड स्लाइसेस भी डाल सकते हैं, मगर पापे डालने से क्या होगा कि हमारी icecream का कलर अच्छा आएगा। तो ये तीन अदद पापे हम इसमें डाल देंगे और इन्हें अच्छे से डिप कर देंगे दूध में। और अब हम डालेंगे दो अदद अंडे। अंडों को हम एक प्याली में निकाल लेंगे और इसे अच्छे से फेंट लेंगे। अच्छे से फेंटने के बाद इन अंडों को हम दूध में डालेंगे। दूध में डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम पाँच से दस मिनट तक पकाएंगे मीडियम फ्लेम पर। पाँच से दस मिनट पकाने के बाद अब हम इसमें डालेंगे तीन से चार अदद इलायची और इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। मिक्स करने के बाद अब हम इसमें डालेंगे एक प्याली शुगर और इसे अच्छे से मिक्स करेंगे। मीठा आप अपने हिसाब से कम या ज़्यादा भी कर सकते हैं। इसे हम मीडियम फ्लेम पर पकने के लिए रख देंगे पंद्रह से बीस मिनट तक, ताकि ये अच्छे से गाढ़ा हो जाए। तो अब आप एक काम करिए कि अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को करिए सब्सक्राइब, मेरी वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। वीडियो अगर अच्छी लगी तो कमेंट्स लाजमी करिएगा, लाजमी बताइएगा कि आपको ये रेसिपी कैसी लगी। तकरीबन पंद्रह से बीस मिनट हो चुके हैं। अब हम इसमें डालेंगे खोया। खोया ऑप्शनल है, अगर आपके पास है तो आप डाल सकते हैं, नहीं तो आप इसे स्किप भी कर सकते हैं। खोया डालने के बाद इसे हम अच्छे से मिक्स करेंगे और इसे ठंडा होने के लिए रख देंगे।
तो देखिए kulfa ice cream का मिक्सचर जो है वो ठंडा हो चुका है। इस मिक्सचर को हम एक ब्लेंडर जग में डालेंगे और इसे एक से दो मिनट के लिए हम ब्लेंड कर लेंगे इस तरीके से। अब हम एक मोल्ड ले लेंगे जिसमें हम icecream को जमाएंगे और ड्राई फ्रूट डालेंगे उसमें। पहले से मैंने कटिंग करके रखे हुए थे, आपको जो ड्राई फ्रूट पसंद है आप वो डाल सकते हैं। अब हम अब हम मिक्सचर को डालेंगे जो हमने ब्लेंड किया था। और अब हम इसके ऊपर थोड़े से और ड्राई फ्रूट डाल देंगे और इसे ओवरनाइट के लिए रख देंगे। तो ये देखिए हमारी icecream जम चुकी है अच्छी तरह से। इसे हम बाहर निकालेंगे। पहले हम इसे नाइफ़ की मदद से इसके किनारों को हटा लेंगे और फिर इसे एक ट्रे में हम निकाल लेंगे। और अब हम इसकी कटिंग करेंगे और इसे सर्व करेंगे। और आप मुझे कमेंट्स करके लाजमी बताइएगा कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। वीडियो को लाइक एंड शेयर करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। और अब मुझे दें इजाज़त नेक्स्ट वीडियो तक के लिए। अल्लाह हाफिज़।